दोस्तों, बिटकॉइन की मार्च परफॉर्मेंस और स्पेशली क्वार्टर वन परफॉर्मेंस बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री रही है। हम काफ़ी समय से एक ऐसे कैटलिस्ट की तलाश में थे, एक ऐसे कारण की तलाश में थे जो बिटकॉइन को डंप कर सकता है या शायद हमें बाइंग की अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकता है। कहा जा रहा है कि ये जो एक बिलियन डॉलर का बिटकॉइन डंप यूएस की गवर्नमेंट ऑलमोस्ट कंफर्म कर चुकी है, उसके चलते शायद बिटकॉइन उस अवस्था में आए जिस अवस्था में हम उसको दोबारा से खरीदना चाहेंगे। आई I have always establish कि इस समय बिटकॉइन इज़ ओवर बॉट, मतलब अगर हम लॉन्ग लेना चाहते हैं तो उसके लिए अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ may not be a best area, but definitely बीस हज़ार, चौबीस हज़ार वगैरह वगैरह अच्छे एरिया। बट क्या बिटकॉइन इतना नीचे जाएगा? हमने तो डेफिनेटली चौबीस हज़ार आठ सौ पर अपनी जो है बॉर्डर लगा रखा है कि इसके नीचे जाने के चांसेस कम है। ये पूरा हम जो है चिंतन यहाँ पर करेंगे। एक बात की गारंटी है कि यूएस की गवर्नमेंट जो है वो डेफिनेटली एक बिलियन डॉलर के बिटकॉइन बेचना चाह रही है। उससे पहले शॉर्टर टाइम फ्रेम में अगर बात करें तो फोर आवरली टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर एक वेज बन रहा है जिसके ब्रेकआउट के चांसेस हैं। ये जो है वेज, ये इस कश्मकश में रहेगा कि जो इन्फ्लेशन के नंबर हैं वो जल्दी आने वाले हैं। मार्च के इन्फ्लेशन नंबर, कल पीसीई नंबर्स आए थे बट अभी सीपीआई नंबर आने बाकी हैं। पीसीई जो है वो आ, केवल होलसेल इन्फ्लेशन है और जो सीपीआई है दैट इज़ रिटेल इन्फ्लेशन. तो पीसीई के नंबर कल बहुत ही एनकरेजिंग आए, बहुत ही अच्छे आए, गिरावट दर्ज हुई उसमें जिसके बारे में हम बात करेंगे। बट जो असली एलिफेंट इन द रूम है वो है सीपीआई, यानी कि रिटेल इन्फ्लेशन का क्या रेट है। तो आ, उसकी इस समय हर कोई उम्मीद कर रहा है कि रिटेल इन्फ्लेशन जो है वो अच्छे नंबर आएंगे। हम आपको कई हफ्तों से बताते आ रहे हैं और स्टॉक मार्केट भी आहिस्ता आहिस्ता जो है उसको आ, उसके लिए प्रिपेयर कर रहा है ऊपर जाते हुए, क्योंकि इन्फ्लेशन के नंबर टू ट्रूफ्लेशन के थ्रू हमने आपको काफ़ी दिनों से बताए हैं। अपेक्षा की जा रही है कि पाँच या उसकी रेंज में ही आने चाहिए। डेफिनेटली पिछले महीने के छः परसेंट से तो बहुत ही कम आने चाहिए। तो मार्केट एक तरह से जोश की तैयारी कर रही है। मार्केट हमेशा फॉरवर्ड लुकिंग होती है, मार्केट रिजल्ट आने का वेट नहीं करती है, रिजल्ट से पहले ही एंटिसिपेशन में उस प्राइस की तैयारी कर लेती है। और इस समय मैंडेट साफ दिखाई दे रही है राइटिंग ऑन द वॉल कि इन्फ्लेशन के नंबर अच्छे आए हैं पीसीई होलसेल और अच्छे आएंगे सीपीआई यानी कि रिटेल। चौदह अप्रैल को नंबर आने हैं, तब तक मार्केट जो है इस बात को फैक्टर कर चुकी होगी और buy the rumour sell the news, यानी कि चौदह अप्रैल को आप, आप जो है डंप देख सकते हैं। पीसीई के अच्छे रुझान के चलते डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स भी नीचे जा रहा है, जो कि अपने एक सौ, एक सौ एक के क्रिटिकल, क्रिटिकल सपोर्ट की तरफ जा रहा है, जो ज़्यादा दूर नहीं है, केवल सवा परसेंट। और मेरे विचार से मैं प्रिडिक्शन ये क्लियरली कर सकता हूँ कि अगले कुछ दिनों में हम सवा एक को टच करेंगे और जिसका फ़ायदा जो है रिस्क एसेट्स को होगा। बिटकॉइन ऑलरेडी अहेड चलते हुए इसको एंजॉय कर चुका है, बट यहाँ पर बिटकॉइन के लिए अब छोटा सा ये चिंता का विषय है। चिंता का विषय नहीं है, क्यों मैं आपको बताऊंगा। वैसे मैं मेरे मानने में इकतालीस हज़ार बिटकॉइन बिकने वाले हैं यूएस गवर्नमेंट के द्वारा। इकतालीस हज़ार बिटकॉइन का क्या प्राइस एक्शन हो सकता है, चलिए इसको एक बार होल्ड करते हैं, मैं आपको वीडियो के सेकंड हाफ में बताऊंगा। पहले थोड़ी सी पॉजिटिव बात करते हैं, क्योंकि क्वार्टर एंड हुआ है, एक नया क्वार्टर शुरू हो रहा है, तो मंथली टाइम फ्रेम के बारे में बात करते हैं। इतिहास में बहुत कम ऐसा बार हुआ है कि तीन महीने लगातार जो बिटकॉइन ग्रीन आया है, और जनवरी फरवरी मार्च हमने तीनों महीने जो है ग्रीन दर्ज किए हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही कम ऐसा बार हुआ है कि बिटकॉइन तीन या चार महीने लगातार पॉजिटिव हुआ है। और उसका सबसे बड़ा कारण यहाँ पर जो देखा जा रहा है, जो नीचे स्टॉक आरएसआई का मूविंग एवरेज है स्टॉक आरएसआई का मूविंग एवरेज, ये येलो कलर की डार्क लाइन हमने जो नीचे बना रखी है, ये एक तरह से डिसाइड करती है बुल मार्केट और बियर मार्केट। जैसे हम एक बार उदाहरण देखते हैं 2018-19 का, यहाँ पर जो है मूविंग एवरेज ने एक यू टर्न लिया था, उसके बाद से बिटकॉइन ने भी प्राइस ने अच्छा प्राइस एक्शन पकड़ा था। इस समय हम उस दहलीज पर हैं और यहाँ पर ये यू टर्न नीचे की तरफ था, गोल्डन क्रॉस या डेथ क्रॉस बोलेंगे, तो डेथ क्रॉस बना, बिटकॉइन नीचे गया और अब जो है दोबारा से ये golden cross of stock RSI on monthly time frame बन रहा है, जो अपनी मूविंग एवरेज को ब्रेक करते हुए ऑलमोस्ट ये मार्च के महीने में बन गया था और इसी कारण से हमें तीन ग्रीन कैंडल्स दिखी हैं। क्या अप्रैल भी चौथी ग्रीन कैंडल होगा, ये देखने वाली बात होगी। एक और बुलिश प्राइस एक्शन यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि जब लॉन्ग टर्म प्राइस जो है, लॉन्ग टर्म होल्डर्स का जो एवरेज प्राइस है और शॉर्ट टर्म होल्डर्स का जो एवरेज प्राइस है, जब वो क्रॉस करता है, यानी कि एक particular type of customer long या शॉर्ट दूसरे को ओवर पावर करता है, तो बिटकॉइन का प्राइस एक दिशा बदलता है। तो यहाँ पर उदाहरण देखते हैं, जो यहाँ पर एक क्रॉस बना था और उसके बाद बिटकॉइन के प्राइस ने अच्छा खासा बुलिश एक्शन लिया था। यहाँ पर क्या होता, short term average price crossed long term, यानी कि शॉर्ट टर्म होल्डर्स का जो है बिटकॉइन वो महंगा हुआ था compare to long term. Naturally क्या होना चाहिए कि लॉन्ग टर्म वालों का महंगा होना चाहिए, बट अगर शॉर्ट टर्म वालों का महंगा हो जाए, इसका मतलब बिटकॉइन जो है हाल ही में तेज गति पकड़ा है, एक ट्रेंड रिवर्सल हुआ है। मैं आपको एक दो उदाहरण से और समझाता हूँ। 2016 में भी यही हुआ था कि प्राइस काफ़ी देर तक बोरियत तरीके से चल रहा था। वैसे हमने आपको यहाँ पर आ, कुछ दिनों पहले यहाँ वीडियो में बताया भी था कि तैयार हो जाइए, रॉकेट की तैयारी होने वाली है। और रॉकेट की तैयारी हमने आपको दो तीन हफ्ते पहले इसलिए बोली थी क्योंकि ये ये जो क्रॉस बना था ये इसके आसपास ही बना था। आ, हमारा जो एसएमए है वो शॉर्ट टर्म लोगों के को ज़्यादा एक्सपेंसिव बिटकॉइन दे रहा है, यानी कि बिटकॉइन इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है कि जिन लोगों ने अभी कल परसों एक महीने पहले दो महीने पहले खरीदा है, short term users they are buying at a higher price. So यहाँ पर एक ट्रेंड रिवर्सल है, बट हमें अपने दायरे में रहना है। जैसे मैं आपको पिछली ऑलमोस्ट दस वीडियो से बताता रहा हूँ कि अट्ठाईस हज़ार तीन सौ, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ का जो लेवल, जो मोटा रेजिस्टेंस है, I will rather skip this level of अट्ठाईस से तीस हज़ार और उसके बाद मैं अपना ट्रेड लूंगा। क्यों? क्योंकि मार्केट पे ये छोटा सा खतरे का बादल मंडराया हुआ है। वैसे मैं आपको बता दूं कि खतरा मार्केट इसको हाइप करेगी कि यूएस गवर्नमेंट ने अभी तो बेचे हैं, अभी तो ये जो हमने छुपी हुई साजिश के बारे में बात बताई थी कि आपको क्रिप्टो पर अटैक बनेंगे, बढ़ेंगे, कुछ दिनों पहले ही बताई थी, कुछ हफ्ते पहले बताई थी इनफैक्ट छुपी साजिश। तो ये जो है इसके बाद it was a nothing burger. दस हज़ार के करीब जो है बिटकॉइन यूएस गवर्नमेंट ने बेचे। कौन सी तारीख को बेचे? चौदह मार्च को बेचे, चौदह या ग्यारह मार्च को बेचे। और अगर आप देखें गौर से तो उसके बाद प्राइस बढ़ा ही है। चौदह मार्च को जो ये प्राइस, इसकी एंटिसिपेशन में प्राइस गिरा था। नौ मार्च को जब खबर आई थी कि यूएस गवर्नमेंट जो है दस हज़ार बिटकॉइन बेचने वाली है, इक्विवेलेंट टू करीब दो सौ पचास मिलियन डॉलर, प्राइस एंटिसिपेशन में ज़रूर गिर गया, बट जिस दिन यूएस गवर्नमेंट ने अपने बिटकॉइन बेचे तेरह चौदह तारीख को, आप देख लीजिए उसके बाद प्राइस जो है कंटिन्यूसली ऊपर गया, यानी कि 216 मिलियन डॉलर के जो बिटकॉइन गवर्नमेंट ने बेचे थे वो किसी ने एक धड़ल्ले से खरीद लिए and this sell pressure was completely absorbed by somebody on retail. और मैं आपको एक मजाक की बात और बताता हूँ, इस समय गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि जो ये एक बिलियन डॉलर के चालीस हज़ार बिटकॉइन यूएस गवर्नमेंट बेचने वाली है, ये ओवर द काउंटर बेचे, मतलब एक्सचेंज पर बेचेगी, कॉइन बेस के थ्रू बेचेगी, और कॉइन बेस वही एक्सचेंज है जिसके ऊपर यूएस गवर्नमेंट ने केस किया हुआ है। आप ट्रेजेडी देखिए कि गवर्नमेंट जो है ट्रांजैक्शन उसी एक्सचेंज पर कर रही है जो जिसको वो इलीगल बता रही है। इसलिए मेरा मानना है कि ये सब चीज़ें मिथ्या हैं, ये शॉर्ट टर्म पैनिक क्रिएट करने के लिए है। और अगर इस पैनिक के चलते बिटकॉइन का प्राइस इस समय वैसे भी अट्ठाईस हज़ार से ऊपर चल रहा है, और मैं आपको कई दिनों से लगातार बताता आ रहा हूँ कि आपको दो ही लेवल याद रखने हैं, छब्बीस हज़ार चार सौ पचहत्तर और चौबीस हज़ार आठ सौ। अगर इस पैनिक के चलते नौ मार्च की तरह प्राइस नीचे आता है, बॉटम आउट होता है, चौबीस आठ सौ हिट होता है, तो आपको तो इस चीज़ का वेट करना चाहिए। हम तो जो समझदार निवेशक है वो तो इस बात का वेट करेंगे कि हाँ यार और पैनिक क्रिएट हो, प्राइस चौबीस हज़ार आठ सौ जाए और हम अपने जो है एग्रेसिव लॉन्ग्स में एंटर करें, क्योंकि पिछली बार भी ये हुआ था जब दस हज़ार बिटकॉइन गवर्नमेंट ने बेचे थे, उसके बाद तो रैली शुरू हुई थी। In fact that day came out to be the bottom of the price, bitcoin price in the local time. March के महीने का वो दिन बॉटम था, दो two days two three days before US government actually sold their bitcoin, यानी कि दस हज़ार बिटकॉइन बेचने का कोई नुकसान नहीं हुआ प्राइस एक्शन को। और तो चालीस हज़ार भी मेरे ख्याल से तुरंत खरीद लिए जाएंगे। यस, जिस दिन जिस दिन डेट डिसाइड होगा, जिस दिन ये रूमर आएगा, उस दिन प्राइस जो है थोड़ा सा डंप लेगा, but we want to wait for that scenario, ताकि उसी तरीके से अगले रॉकेट पे हम वेट करें। और वैसे भी चीज़ें लगातार ऊपर नहीं जाती, प्राइस सीधी रेखा में ऊपर नहीं जाता, ऐसा मैंने हमेशा आपको कहा है। तो अगर वैसे भी इस समय तो लग रहा है, एक्चुअली मैं मुड़ के अगर देखूँ तो जनवरी एक से लेकर अब तक प्राइस सीधा ही ऊपर गया है, तो उसको चौबीस आठ सौ की तरफ आना चाहिए। जैसे मैंने कहा PCE came out very well, पिछले जनवरी में क्लाइंब होने के बाद थोड़ा करेक्शन हुआ, बल्कि उन्होंने जनवरी के नंबर को भी करेक्ट करते हुए जीरो पॉइंट थ्री परसेंट नीचे किया, फरवरी का नंबर और कम आया, और बल्कि अभी जो मेन हेडलाइन इन्फ्लेशन जिसको कहते हैं सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, उसका डेटा चौदह अप्रैल को आना है। मेरे विचार से मार्केट ये तरह से प्राइस इन कर चुकी है कि करीब एक परसेंट की गिरावट आएगी और for March inflation data compare to February. So इतना बड़ा इन्फ्लेशन डेटा में uh, फ़र्क आना, इसका मतलब government has is market is already pricing in, या तो प्राइस इन कर चुकी है कि अगला रेट हाइक न्यूनतम होगा, नहीं तो जीरो होगा, यानी कि फेड पिवट करेगा, और इस चक्कर में स्टॉक मार्केट ऑलरेडी रैली कर रहा है, राइट। तो बिटकॉइन को भी कहीं ना कहीं फायदा होना चाहिए, बट बिटकॉइन में एक छोटा सा रिवर्सल आना चाहिए मेरे ख्याल से इस, इस फेड के, इस फेड के, इस यूएस गवर्नमेंट के, के, के रूमर के चलते। तो आप उस चीज़ का इंतज़ार कीजिए और अपने बाय ऑर्डर्स लगा के रखिए, चाहे लीवरेज हो चाहे नॉन लीवरेज हो। और अगर पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो सिंपल से सवाल का जवाब दीजिए, ट्यूसडे को विनर अनाउंस होंगे। तीन महीने लगातार हमने पॉजिटिव जनवरी फरवरी मार्च देखा है। In fact this January was the second best January ever and this March is also the second best March ever in the history of bitcoin. तो क्या अप्रैल भी ये प्रथा को जारी रखेगा या अप्रैल नेगेटिव मंथ होगा? मेरे विचार से अप्रैल पॉजिटिव रहना चाहिए। कमेंट करके बताइए। अपना यूएसडी ट्रेडर्स डालना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।